दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों, आज हमारी हिंदी की MCQ सीरीज का सत्रहवां पार्ट है और आज हम इस वीडियो में लोकोक्तियों से रिलेटेड MCQ देखने वाले हैं। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जैसी करनी वैसी भरनी का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कार्य के अनुसार परिणाम मिलता है। अगला क्वेश्चन है, चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अत्यधिक कंजूस होना। अगला क्वेश्चन है, अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, समय पर काम न करने से बाद में पछताना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, छछूंदर के सिर में चमेली का तेल का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अयोग्य व्यक्ति को अच्छा पद मिलना। अगला क्वेश्चन है, मांगे भीख पूछे गांव की जमा का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अपनी असलियत भूलकर बात करना। अगला क्वेश्चन है, कोई इरघाट तो कोई बिरघाट का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, तालमेल ना होना। अगला क्वेश्चन है, अपनी ढपली अपना राग का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सबका अपने अपने मन के अनुसार चलना। अगला क्वेश्चन है, हंसुए के ब्याह में खुरपी का गीत का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, असंगत बातें करना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जाके पावना फटे बिवाई सो क्या जाने पीर पराई का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जिसके ऊपर बीतती है वही जानता है। अगला क्वेश्चन है, जस दूल्हा तस बनी बराता का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सभी साथी एक ही जैसे। अगला क्वेश्चन है, आडंबर बहुत किंतु वास्तविकता कुछ नहीं के लिए सही लोकोक्ति है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ऊंची दुकान फीका पकवान। अगला क्वेश्चन है, चोर चोर खालिस्तान भाई। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मोसेरे। चोर चोर मोसेरे भाई। अगला क्वेश्चन है, ऊंट के मुंह में खाली स्थान। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जीरा। ऊंट के मुंह में जीरा। अगला क्वेश्चन है, खाली स्थान के अंधे को हरा ही हरा नजर आता है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सावन। सावन के अंधे को हरा ही हरा नजर आता है। अगला क्वेश्चन है, कर खाली स्थान तो हो भला। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कर भला तो हो भला। अगला क्वेश्चन है, अंधों में खाली स्थान राजा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, काना। अंधों में काना राजा। अगला क्वेश्चन है, घर का भेदी खाली स्थान ढाई। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लंका। घर का भेदी लंका ढाई। अगला क्वेश्चन है, नाच ना जाने खाली स्थान टेढ़ा। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आंगन। नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। अगला क्वेश्चन है, जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कवि के लिए कहीं भी अगम्य नहीं। अगला क्वेश्चन है, पुचकारा कुत्ता सिर चढ़े का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ओछे लोग मुंह लगाने पर अनुचित लाभ उठाते हैं। अगला क्वेश्चन है, तीन दिन मेहमान चौथे दिन हैवान का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आतिथ्य थोड़े दिन का ही अच्छा होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अदग अधजल कगरी खाली स्थान जाए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, छलकत। अधजल गगरी छलकत जाए। अगला क्वेश्चन है, खाली स्थान धतूरे सो कहत गहन गड़ो न जाए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कनक। कनक धतूरे सो कहत गहनों गड़े न जात। अगला क्वेश्चन है, तबेले की बला बंदर के सिर का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, किसी का अपराध दूसरे के सिर। अगला क्वेश्चन है, एक और एक ग्यारह होते हैं का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संगठन में शक्ति है। अगला क्वेश्चन है, कुम्हार अपना ही घड़ा सराहता है का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अपनी बनाई हुई वस्तु सबको अच्छी लगती है। अगला क्वेश्चन है, काला अक्षर भैंस बराबर का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनपढ़ होना। अगला क्वेश्चन है, गए थे रोजा छुड़ाने नमाज गले पड़ी का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपकार करने के बदले स्वयं को दुख भोगना पड़ा। अगला क्वेश्चन है, गंगा गए गंगादास जमुना गए जमुना दास का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जिसका कोई दृढ़ सिद्धांत नहीं होता। अगला क्वेश्चन है, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आकाश पाताल का अंतर होना। अगला क्वेश्चन है, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता। अगला क्वेश्चन है, टूट चाप नहीं जुरे रिसाने का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, नुकसान हो जाने पर क्रोध करना व्यर्थ है। अगला क्वेश्चन है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर किसी अन्य कार्य में लग जाना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंधा पावे आंखें तो पतियाए का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अभीष्ट की प्राप्ति होने पर विश्वास का जमना। अगला क्वेश्चन है, उधो का लेना ना माधो का देना का अर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अपने काम से काम। अगला क्वेश्चन है, उपाय वही सफल और श्रेष्ठ है जिसका लोहा विरोधी को भी मानना पड़े के लिए सही लोकोक्ति है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जादू वही जो सिर चढ़कर बोले। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।